Think like a rocket scientist, Ozan Varol द्वारा लिखा book. Think like a rocket scientist Ozan Varol 2020 द्वारा एक नया मोड़ के साथ एक व्यावसायिक और व्यक्तिगत सफलता की किताब है। 2000 के दशक की शुरुआत में वरोल कॉर्नेल विश्वविद्यालय में खगोल विज्ञान के छात्र थे और बाद में मार्स एक्सप्लोरेशन रोवर के लिए नासा के संचालन दल में शामिल हो गए। करियर के बाद के परिवर्तन, अकादमिक कानून के लिए, के बावजूद। वरोल के नासा के अनुभव से प्रारंभिक पाठ पुस्तक के लिए वैचारिक आधार प्रदान करते हैं। परिणाम अन्यथा भीड़ भाड़ वाली पुस्तक श्रेणी में आश्चर्यजनक रूप से ताज़ा है। लेखक काम और जीवन में बेहतर परिणाम प्राप्त करने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए प्रासंगिक व्यवहारिक समस्या समाधान रणनीतियों की पेशकश करने के लिए रॉकेट साइंस के लेंस का उपयोग करता है। पुस्तक को तीन भागों में संरचित किया गया है। लॉन्च, एक्सेलरेट और अचीव। भाग एक में वरोल अनिश्चितता को गले लगाने, पहले सिद्धांतों से तर्क और रचनात्मक रूप से सोचने के विभिन्न तरीकों की खोज करता है। संयोजन, भिन्न और चंद्रमा सोच सहित। लक्ष्य हमारी सोच और रचनात्मकता पर स्वयं लगाए गए और पर्यावरणीय बाधाओं को दूर करना है। भाग दो में वरोल इस बात पर विचार करता है कि हम समस्या समाधान के प्रति अपने दृष्टिकोण को कैसे सुधार सकते हैं। प्रश्न को फिर से तैयार करने, बेहतर उत्तर देने के लिए और एक लचीली कामकाजी परिकल्पना विकसित करने के लिए सीखने जैसी अवधारणाएँ प्रस्तुत की जाती हैं। पुस्तक के अंतिम भाग में बताया गया है कि असफलता और सफलता के दुष्परिणामों पर कैसे प्रतिक्रिया दी जाए। पूर्व में पाठक को हमारी विफलताओं में सबक और डेटा से गले लगाने और सीखने के लिए सिखाया जाता है। उत्तरार्ध में पुस्तक की ताकत उन कहानियों से आती है जो वरोल अपनी प्रमुख अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए उपयोग करती हैं। हालाँकि वरोल विभिन्न विषयों, व्यवसाय, इतिहास, कला आदि के उपाख्यानों की एक विस्तृत श्रृंखला पर आधारित है। नासा और अंतरिक्ष अन्वेषण के बारे में कहानियाँ अभिनीत भूमिका निभाती हैं। उदाहरण के लिए, आप इस बारे में जानेंगे कि कैसे मार्स एक्सप्लोरेशन रोवर टीम ने अपने वाहन के लिए एक लैंडिंग सिस्टम विकसित किया और कैसे टीम को अचेतन धारणाओं को ऊपर उठाना पड़ा और इष्टतम समाधान पर पहुँचने के लिए समस्या को फिर से परिभाषित करना पड़ा। आप सीखेंगे कि चैलेंजर शटल पर ओ रिंग्स और कोलंबिया पर नियमित फोम इंसुलेशन कैसे बहाते हैं भयावह दुर्घटनाओं का कारण बनने वाले शटल एजेंसी में गहरी प्रणालीगत और सांस्कृतिक समस्याओं के केवल प्रथम क्रम के लक्षण थे। जैसे जैसे आप पुस्तक की गहराई में जाएँगे, आप पाएँगे कि ये कहानियाँ न केवल वरोल के विचारों को प्रभावी ढंग से चित्रित करती हैं, बल्कि वे अंतरिक्ष अन्वेषण के साथ आपके आकर्षण को भी बढ़ा देंगी। रॉकेट साइंटिस्ट की तरह सोचने का उपशीर्षक सरल रणनीतियाँ हैं जिनका उपयोग आप काम और जीवन में विशाल छलांग लगाने के लिए कर सकते हैं। ये अधिकांश आत्म सुधार और व्यावसायिक पुस्तकों के पाठ्यक्रम के लिए एक बड़े वादे के साथ एक सामान्य उपशीर्षक है। लेकिन कोई गलती न करें। यह कोई सामान्य व्यावसायिक सफलता प्लेबुक नहीं है। समस्या समाधान के प्रतिमानों को रॉकेट साइंस को अपने आख्यान में प्रभावी ढंग से बुनकर, वरोल ने एक ऐसी पुस्तक लिखी है जो मूल, सूचनात्मक और आश्चर्यजनक रूप से मज़ेदार है। स्टेज वन, लॉन्च, अध्याय वन, अनिश्चितता का सामना करते हुए उड़ना। सोचने में त्रुटि, जब कुछ नहीं होता है तो उसे निश्चित दिखाना। मनुष्यों को अनिश्चितता से डरने के लिए प्रोग्राम किया जाता है। युवल नूह हरारी, हम दुनिया को नियंत्रित करने की कोशिश करने की तुलना में इसे समझने की कोशिश करने में कहीं अधिक समय और प्रयास खर्च करते हैं। निश्चितता के लिए हमारी लालसा हमें स्ट्रीट लैंप, जहाँ प्रकाश है, के नीचे अपनी चाबियों की तलाश करके सुरक्षित समाधानों का पीछा करने के लिए प्रेरित करती है। जोखिम भरे कदम को अंधेरे में ले जाने के बजाय हम अपनी वर्तमान स्थिति में रहते हैं, चाहे वो कितना भी कम क्यों न हो। सफलता तब मिलती है जब हम अनिश्चितता को गले लगाते हैं और स्ट्रीट लैंप की सुरक्षा और किसी समस्या के ज्ञात समाधानों से भटक जाते हैं। यदि आप परिचित से चिपके रहते हैं तो आपको अप्रत्याशित नहीं मिलेगा। खोज की प्रक्रिया को अंधेरे में ठोकर खाने के परिणामस्वरूप धीमी प्रगति के रूप में देखा गया। एंड्रू विल्स, गणितज्ञ जिन्होंने फर्मेट के अंतिम प्रमेय को हल किया। सफलताएँ परिणति हैं और बिना अस्तित्व में नहीं हो सकती कई महीनों तक अंधेरे में ठोकरें। एल्बर्ट आइंस्टीन, हमारे अंतिम परिणाम लगभग स्वयं स्पष्ट दिखाई देते हैं। सत्य के लिए अंधेरे में वर्षों की खोज, जब तक कोई स्पष्टता और समझ को तोड़ नहीं देता। स्कूल में हमें एक गलत धारणा दी जाती है कि वैज्ञानिकों ने प्रकाश स्विच के लिए एक सीधा रास्ता अपनाया। स्कूल इस सीधी रेखा को प्रगति प्रकार की सोच को सुदृढ़ करने के लिए स्थापित किया गया है। आधिकारिक पाठ्य पुस्तकें एक सही समाधान के साथ परीक्षण, प्राधिकरण के आंकड़े जो हमें सच्चाई खिलाते हैं। डेविड ग्रॉस, भौतिक विज्ञानी, पाठ्य पुस्तकें अक्सर उन कई वैकल्पिक रास्तों की अनदेखी करती हैं, जिन पर लोग भटकते थे।
जितने झूठे सुरागों का उन्होंने अनुसरण किया, उतनी ही गलतफहमियाँ थीं। हम मानते हैं या विश्वास करने का दिखावा करते हैं, प्रत्येक प्रश्न का एक सही उत्तर है। हम मानते हैं कि यह सही जवाब हमसे कहीं ज़्यादा होशियार किसी ने खोज लिया है। सूचना युग में उत्तर प्रचुर मात्रा में है और ज्ञान कभी सस्ता नहीं रहा है। गवाह उपकरण जैसे गूगल, विकिपीडिया आदि। इससे पहले कि आप सही सवाल पूछना शुरू करें, आपको कुछ जवाब पता होने चाहिए। लेकिन उत्तर केवल खोज के लिए लॉन्च पैड के रूप में काम करते हैं। वे शुरुआत हैं, अंत नहीं। अज्ञात ज्ञात। वे चीज़ें जिन्हें हम नहीं जानते हम नहीं जानते। हमें लगता है कि हम जानते हैं कि हम क्या जानते हैं, लेकिन हम नहीं जानते। हमारे निश्चित जुनून सार्वजनिक प्रवचन में हम बारीकियों के साथ गणना करने से बचते हैं। परिणामी सार्वजनिक चर्चा सर्वोत्तम अनुमानों से समझदार सिद्ध तथ्यों के लिए एक कठोर प्रणाली के बिना संचालित होती है। डैनियल जे. बर्स्टिन, इतिहासकार। खोज की सबसे बड़ी बाधा अज्ञानता नहीं बल्कि ज्ञान का भ्रम था। निश्चितता हमसे सच्चाई को अंधा और छुपा देती है। अहंकार और अभिमान कारक योगदान दे रहे हैं। अनिश्चितता के प्रति मानवीय अरुचि एक अन्य कारक है। जब समझ की शून्यता होती है, जब हम अज्ञात और अनिश्चितता के देश में काम कर रहे होते हैं, मिथक और कहानियाँ जो अंतर को भरने के लिए होती हैं। आपका बच्चा आत्मकेंद्रित के लक्षण प्रदर्शित करता है। इसे उस टीके पर दोष दें जो बच्चे को दो हफ़्ते पहले मिला था। आपने मंगल ग्रह पर एक मानवीय चेहरा देखा। एक प्राचीन सभ्यता का विस्तृत कार्य होना चाहिए, जिसने संयोगवश मिस्रवासियों को गीजा के पिरामिड बनाने में भी मदद की। कथा भ्रांति। कहानियों पर अति निर्भरता और कार्य कारण की सतही पठन जिसके परिणामस्वरूप गलत कहानियाँ या अर्ध सत्य विश्वसनीय स्पष्टीकरण के रूप में सामने आते हैं। इस घटना को वर्तमान सामाजिक राजनीतिक माहौल में बढ़ाया गया है। उनके पास ज्ञान की कमी है। उनकी मुखरता को क्रैंक करके लोकतंत्र के लोग बनाते हैं। बर्ट्रेंड रसेल बेवकूफ़ बकवास होते हैं जबकि बुद्धिमान संदेह से भरे होते हैं। मैं नहीं जानता, कहने में सक्षम होना बौद्धिक खोज में एक महत्वपूर्ण कदम है। अज्ञानता को स्वीकार करें और फिर सीखने और बढ़ने के लिए काम करें।
रॉकेट साइंस में, फ़िल्मों में, आपके खाली खाली उद्यम में सभी प्रगति अंधेरे कमरों में होती है। फिर भी हम में से अधिकांश लोग अंधेरे से डरते हैं। जब हम अनिश्चितता को एक दोस्त के रूप में देखते हैं, दुश्मन के रूप में नहीं तो जीवन खुद को और अधिक प्रदान करता है। रिचर्ड फेनमैन, वैज्ञानिक वैज्ञानिक ज्ञान निश्चितता की अलग अलग डिग्री के बयानों का एक समूह है, कुछ सबसे अनिश्चित, कुछ लगभग निश्चित। कोई भी बिल्कुल निश्चित नहीं। वैज्ञानिक उत्तर अनुमानों और मॉडलों के रूप में प्रकट होते हैं, जो तथ्य के रूप में रिपोर्ट किया जाता है। अक्सर केवल एक संभावना होती है। विसंगतियाँ प्रगति की एक महत्वपूर्ण चालक हैं। कहानी, विलियम हर्शल और यूरेनस ग्रह की खोज। ग्रह की कक्षा तब तक अनिश्चित थी जब तक यह पता नहीं चला कि एक अन्य ग्रह, नेपच्यून, यूरेनस को प्रभावित कर रहा था। कहानी, बुध की कक्षा भी न्यूटन के भौतिकी से विचलित होती दिखाई दी जब तक आइंस्टीन ने न्यूटन के मॉडल, गुरुत्वाकर्षण कुओं। उदाहरण के लिए एक गेंदबाजी गेंद और एक ट्रैम्पोलिन पर बिलियर्ड गेंदों का उदाहरण पर विस्तार नहीं किया। विसंगतियाँ अच्छे और बुरे और सही और गलत की इस साफ़ तस्वीर को विकृत करती हैं। जीवन अनिश्चितता के बिना पर्याप्त कर लगा रहा है। इसलिए हम विसंगति को नजरअंदाज करके अनिश्चितता को खत्म करते हैं। हम खुद को आश्वस्त करते हैं कि विसंगति अत्यधिक बाहरी या माप त्रुटि होनी चाहिए। इसलिए हम दिखावा करते हैं कि यह अस्तित्व में नहीं है। क्वांटम यांत्रिकी, एक्स रे, डीएनए, ऑक्सीजन, पेनिसिलिन और अन्य की खोज तब हुई जब वैज्ञानिकों ने अवहेलना करने के बजाय विसंगतियों को अपनाया। अनिश्चितताओं को स्वीकार करना उन्हें हल करने का पहला कदम है। अनुशंसित अभ्यास। अपनी चिंताओं और अनिश्चितताओं को लिखें। आप क्या जानते हैं और क्या नहीं जानते हैं। यह क्रिया अनिश्चितताओं के चारों ओर सीमाएँ बनाती है। यह आपको यह पता लगाने की भी अनुमति देता है। सबसे खराब स्थिति क्या है और सर्वोत्तम संभव परिणाम क्या है। रॉकेट विज्ञान में उपयोग की जाने वाली जोखिम शमन रणनीतियाँ। अतिरिक्तताओं, एरोस्पेस में अतिरेक का तात्पर्य विफलता के एक बिंदु से बचने के लिए बनाए गए बैकअप से है जो पूरे मिशन से समझौता कर सकता है। अतिरेक स्वतंत्र रूप से कार्य करना चाहिए, उदाहरण के लिए स्पेस शटल में एक ही सॉफ्टवेयर चलाने वाले चार कंप्यूटर थे और साथ ही एक अलग उपठेकेदार से पांचवां अलग सॉफ्टवेयर चल रहा था। सुरक्षा के मार्जिन, उदाहरण के लिए, वे अंतरिक्ष यान को आवश्यक से अधिक मज़बूत बनाते हैं या थर्मल इंसुलेशन को आवश्यकता से अधिक मोटा बनाते हैं। सुरक्षा के मार्जिन अनिश्चितता से अतिरिक्त सुरक्षा प्रदान करते हैं। आप जितना आवश्यक समझते हैं, उससे अधिक चरम मामलों और परिदृश्यों के लिए निर्माण करते हैं। अंत में, जब तक आप चलना शुरू नहीं करते तब तक आप प्रगति नहीं कर सकते। केवल एक बार जब आप कार्रवाई करना शुरू कर देंगे तो अंततः एक स्पष्ट रास्ता सामने आएगा। अध्याय टू, पहले सिद्धांतों से तर्क, अनजाने में। ज्ञान हमें सम्मेलन का गुलाम बना सकता है और पारंपरिक विचार पारंपरिक परिणामों की ओर ले जाते हैं। उदाहरण, रॉकेटों का बाज़ार मूल्य अधिक है। हम में से अधिकांश लोग यह मानते हैं कि केवल गहरी जेब वाली सरकारी संस्थाएँ ही इनका निर्माण कर सकती हैं। चीजें जो हमने इसे हमेशा इस तरह से किया है, का पालन करते हैं। नई सोच और नवाचार के लिए भीख मांग रहे हैं। पथ निर्भरता, हमने आगे क्या किया है आकार देने से पहले हमने क्या किया है। चूक और परंपराएँ हमारे द्वारा की जाने वाली कई चीज़ों को प्रभावित करती हैं। पथ निर्भरता के उदाहरण, अंतरिक्ष शटल इंजन की चौड़ाई रेल लाइनों की चौड़ाई से निर्धारित होती थी जो इंजनों को परिवहन कर सकती थी, जो बदले में रोमन सड़क आयाम 4 फीट 8.5 इंच पर आधारित थी। क्वर्टी कीबोर्ड युग यांत्रिक टाइपराइटर से विरासत के रूप में जो जाम हो जाएगा। क्वर्टी, दुर्भाग्य से, टाइपिंग स्पीड और एर्गोनॉमिक्स के लिए एक उप इष्टतम लेआउट है। अप्टन सिंक्लेयर, किसी व्यक्ति को कुछ समझना मुश्किल होता है जब उसका वेतन इसे न समझने पर निर्भर करता है। कई कंपनियाँ नवाचार से दूर रहती हैं क्योंकि वे अल्पकालिक परिणामों पर तय होती हैं। कई प्रक्रियाओं और दिनचर्या में उनके ऊपर निर्मित विरासत और सहायक परतों की जबरदस्त मात्रा होती है। जेफ बेजोस पूछते हैं, यदि आप सतर्क नहीं हैं, तो प्रक्रिया एक चीज बन सकती है। क्या हम प्रक्रिया के मालिक हैं या प्रक्रिया हमारे पास है? ज्ञान अच्छा है, लेकिन ज्ञान को सूचित करना चाहिए, विवश नहीं। ज्ञान को प्रबुद्ध करना चाहिए, अस्पष्ट नहीं। हम न केवल अतीत में हमने जो किया है, बल्कि दूसरों ने भी जो किया है, उससे भी हम विवश हैं। लोग यह सोचना पसंद करते हैं कि वे मूल या अपरंपरागत हैं, लेकिन वास्तविकता यह है कि सामान्य तौर पर लोग झुंड का अनुसरण करते हैं।
चीनी कहावत, एक कुत्ता किसी चीज़ पर भौंकता है, और सौ अन्य उस आवाज़ पर भौंकते हैं। अनिश्चितता की स्थिति में, हम अपने साथियों और प्रतिस्पर्धियों से कॉपी और पेस्ट करते हैं, यह मानते हुए कि वे कुछ ऐसा जानते हैं जो हम नहीं जानते। वॉरेन बफे, व्यापार में पाँच सबसे खतरनाक शब्द हैं, बाकी सब इसे कर रहे हैं। पहला सिद्धांत सोच। डेस्कार्टेस ने इसे व्यवस्थित रूप से हर उस चीज़ पर संदेह करने के रूप में वर्णित किया है जिस पर आप संभवतः संदेह कर सकते हैं, जब तक कि आप निर्विवाद सत्य के साथ नहीं रह जाते। यह दृष्टिकोण आपको दृश्यमान और अदृश्य मान्यताओं को समाप्त करने की अनुमति देता है। आप सत्य के मूलभूत घटकों से नए सिरे से शुरुआत करते हैं। आर्थर शोपेनहावर, दार्शनिक। प्रतिभा एक लक्ष्य को हिट करती है जिसे कोई और नहीं मार सकता। प्रतिभा एक लक्ष्य को हिट करती है जिसे कोई और नहीं देख सकता है। केस स्टडी एलोन मस्क और रॉकेट एक्स मस्क ने भौतिकी के पहले सिद्धांतों के साथ शुरुआत की ताकि यह निर्धारित किया जा सके कि अंतरिक्ष में रॉकेट लगाने के लिए क्या आवश्यक है। रॉकेट बनाने के लिए आवश्यक कच्चे माल जैसे मौलिक तत्वों का पता लगाया गया। मस्क ने महसूस किया कि मौजूदा रॉकेट कार्यक्रमों के लिए सामग्री की लागत कुल लागत का टू परसेंट थी। मस्क ने पाया कि बहुस्तरीय आउटसोर्सिंग के कारण श्रम, अनुसंधान और विकास लागत खगोलीय थी। मस्क ने इन हाउस घटकों का निर्माण करने और अन्य रॉकेट निर्माण परियोजनाओं में लागत में वृद्धि को कम करने का निर्णय लिया। मस्क ने नए विशेष घटकों को नया स्वरूप देने के बजाय अन्य उद्योगों के घटकों का उपयोग करने का भी निर्णय लिया। मस्क ने पुनः प्रयोज्य रॉकेट बनाने का भी फैसला किया। पूर्व कार्यक्रमों में एक बड़ी लागत यह थी कि रॉकेट के प्रारंभिक चरण एकल उपयोग थे। हमारी अपनी धारणाओं से बचना मुश्किल काम है। अदृश्य नियम और भी जिद्दी हैं। वे मूक हत्यारे हैं जो हमारी जानकारी के बिना हमारी सोच को बाधित करते हैं। हम मानते हैं कि रेस्तरां में टेबल होना चाहिए। हम मानते हैं कि रात भर रहने की जगह होटल होनी चाहिए। हम मानते हैं कि late fees movie rental business का हिस्सा है। हम मानते हैं कि एक नई कंपनी बनाने के लिए उद्यम पूंजी आवश्यक है। हमारी सभी धारणाओं पर सवाल उठाना थकाऊ और उल्टा होगा। दैनिक निर्णयों को नेविगेट करने के लिए रूटीन और शॉर्टकट आवश्यक हैं। उन क्षेत्रों को प्राथमिकता दें जहां आप प्रथम सिद्धांत सोच को लागू करते हैं।
सबसे महत्वपूर्ण समस्याओं को हल करने के लिए इस दृष्टिकोण को बचाएँ। धारणाओं को दूर करने के लिए पूछे जाने वाले प्रश्न, क्या होगा अगर यह सच नहीं थे? मैं इसे इस तरह क्यों कर रहा हूँ? क्या मैं इससे छुटकारा पा सकता हूँ? क्या मैं इसे किसी बेहतर चीज़ से बदल सकता हूँ? मौजूदा आख्यान को आप या समाज अपनी संभावनाओं को परिभाषित या सीमित न करने दें। आपके महत्व की कहानी बस यही है, एक कहानी। अगर आपको कहानी पसंद नहीं है तो आप कहानी बदल सकते हैं। निक कोकोनास रेस्टोरेंट वृद्धिशील परिवर्तन करना कठिन है। हर बार और फिर आपको इसे नष्ट करने और इसे बेहतर तरीके से पुनर्निर्माण करने की आवश्यकता होती है। कुछ नया शुरू करने या तलाशने की प्रतिबद्धता के साथ रचनात्मक पुनर्निर्माण और विनाश होना चाहिए। जब तक आप विचार के अंतर्निहित पैटर्न को नहीं बदलते, आप उसी की ओर अधिक उम्मीद कर सकते हैं चाहे आप कितनी बार स्लेजहैमर पार्टी रखते हों। कंपनी को मार डालो अभ्यास। एक सोचा प्रयोग जिसमें आप प्रतिपक्षी की भूमिका ग्रहण करते हैं। किसी कंपनी या विचार या चीज़ को नष्ट करने के तरीकों के साथ आओ, जिसकी आप परवाह करते हैं। ऐसा करने से आपको नए विचारों पर मंथन करने और अपनी वर्तमान स्थिति के बारे में कमजोरियों और खतरनाक धारणाओं को उजागर करने में मदद मिलेगी। ओकॉम का रेज प्रति कार्ल सागन। जब दो परिकल्पनाओं का सामना करना पड़ता है जो डेटा को समान रूप से अच्छी तरह से समझाते हैं, तो सरल चुनें। रचनात्मकता और नवीनता के लिए एक शक्तिशाली शक्ति के रूप में घटाव। कबाड़ को काटकर चीज़ों को ठीक करें। एक प्रणाली को उसके प्राथमिक घटकों तक कम करें। उपयोगिता का त्याग किए बिना किसी चीज़ को यथासंभव सरल बनाएँ। काटने के लिए संपूर्ण बनाना है। घटाना यानी जोड़ना, विवश करना ही मुक्ति है। केवल प्रक्रियाओं और धारणाओं को काटकर अपनी सोच को ढककर ही आप अपने दिमाग की सच्ची रचनात्मकता को उजागर कर सकते हैं। अध्याय थ्री, प्ले में एक मन एल्बर्ट आइंस्टीन। जब मैं अपने और अपने विचारों के तरीकों की जाँच करता हूँ तो मैं इस निष्कर्ष पर पहुँचता हूँ कि कल्पना का उपहार मेरे लिए सकारात्मक ज्ञान को अवशोषित करने के लिए मेरी प्रतिभा से अधिक मायने रखता है। आइंस्टीन ने दुनिया के बारे में अपने दिलचस्प सवालों का पता लगाने के लिए विचार प्रयोगों और मानसिक दृश्यों का उपयोग किया, उदाहरण के लिए चलती ट्रेनें, लिफ्टों को तेज करना, चित्रकार गिरना आदि। कई वैज्ञानिकों के लिए मन की प्रयोगशाला भौतिक दुनिया की प्रयोगशाला से कहीं अधिक महत्वपूर्ण है।
जितना चौंकाने वाला लगता है। हम केवल सोचकर ही सफलताएँ उत्पन्न कर सकते हैं। कोई गूगल नहीं, कोई स्वयं सहायता पुस्तकें नहीं, कोई फोकस समूह या सर्वेक्षण नहीं। विचार प्रयोग हमें पहले सिद्धांतों की सोच पर विचार करने और इस पर ध्यान केंद्रित करने की अनुमति देते हैं कि चीज़ें कैसे मानक हो सकती हैं, न कि वे कैसे हैं। श्रोडिंगर की बिल्ली और गैलीलियो की अरिस्टोटेलियन भौतिकी की खोज विचार प्रयोगों पर आधारित थी। हम जिज्ञासा को भी हतोत्साहित करते हैं क्योंकि इसके लिए अज्ञानता की स्वीकृति की आवश्यकता होती है। प्रश्न पूछना या विचार प्रयोग करना यह संकेत देता है कि हमें किसी प्रश्न का उत्तर नहीं पता है। हमारे अहम अक्सर सत्य और प्रगति के रास्ते में आ जाते हैं। हम मानते हैं कि अधिकांश प्रश्न पूछने के लिए बहुत बुनियादी हैं, इसलिए हम उनसे नहीं पूछते हैं। बहुत बार हम पारंपरिक तरीकों पर भरोसा करते हैं जिनका 99% आबादी भी उपयोग करती है। परिणाम बासी और पारंपरिक सोच है। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, नाटककार। कुछ लोग साल में दो या तीन बार से ज़्यादा सोचते हैं। मैंने सप्ताह में एक या दो बार सोचकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बनाई है। एडविन लैंड, पोलरॉइड संस्थापक, ने उस प्रश्न का पता लगाया जो उसके बच्चे ने फोटो लेते समय पूछा था, मैं अब तस्वीर क्यों नहीं देख सकता? उन्होंने पूछा कि कैमरे को एक छोटे से अंधेरे कमरे में बदलने में क्या लगेगा। जिज्ञासा और अन्वेषण के रूप में खेलें। खेल और बुद्धि को पूरक होना चाहिए, प्रतिस्पर्धी नहीं। खेलो, अलग ढंग से कहो। बुद्धि के लिए एक पोर्टल हो सकता है। विचार प्रयोगों को आगे की खोज के रास्ते के रूप में इस्तेमाल किया जाना चाहिए। लक्ष्य शुरू में सही उत्तर खोजना नहीं है, बल्कि पूछताछ के कार्य को मुक्त करना है। याद रखें, हालाँकि प्रयोग शुरुआती बिंदु है, अंत नहीं। प्रक्रिया गड़बड़ और अरेखीय है। लेखक ऊब को विकर्षणों से मुक्त असंरचित समय के बड़े हिस्से के रूप में परिभाषित करता है। ज्यादातर लोग या तो बचते हैं या जानबूझकर विचार में आराम से समय बिताने में असफल होते हैं। अगर हम सोचने के लिए समय नहीं लेते हैं, अगर हम रुकते, समझते और विचार विमर्श नहीं करते हैं तो हम ज्ञान नहीं पा सकते हैं या नए विचार नहीं बना सकते हैं। हम समस्या के साथ रहने के बजाय पहले समाधान या विचार के साथ चिपके रहते हैं जो हमारे दिमाग में आता है। विलियम डेरिस लेखक। मेरा पहला विचार कभी भी मेरा सबसे अच्छा विचार नहीं होता है। मेरा पहला विचार हमेशा किसी और का होता है। यह हमेशा वही होता है जो मैंने पहले ही इस विषय के बारे में सुना है।
हमेशा पारंपरिक ज्ञान। सफलता तब मिलती है जब हम अच्छे प्रश्न पूछते हैं। समय और ऊष्मायन अवधि समस्याओं को हल करने की क्षमता को बढ़ाती है। फंसना और बाधाओं से टकराना प्रक्रिया का हिस्सा है। विभिन्न विषयों के विचारों का क्रॉस परागण आवश्यक है। सेब की तुलना संतरे से करने का मुहावरा गलत है। हमें सेब और संतरे की तुलना करनी चाहिए। विशेषज्ञता ओवररेटेड है। रुचि और विचारों की विविधता रचनात्मकता को बढ़ावा देती है। स्टीव जॉब्स, व्यवसायी। रचनात्मकता सिर्फ़ चीज़ों को जोड़ रही है। जब आप रचनात्मक लोगों से पूछते हैं कि उन्होंने कुछ कैसे किया, तो वे थोड़ा दोषी महसूस करते हैं क्योंकि उन्होंने वास्तव में ऐसा नहीं किया। उन्होंने बस कुछ देखा। कॉम्बिनेटरी प्ले। आइंस्टाइन ने जिस विचार की वकालत की थी, उसमें आप अपने आप को विचारों के एक प्रेरक गठबंधन भिन्न में समान देखते हुए और सेब और संतरे को एक नए फल में मिलाने और पुनर्संयोजित करने के लिए उजागर करते हैं। पार परागण की सुविधा के लिए प्रसिद्ध वैज्ञानिक अक्सर विविध हितों का विकास करते हैं। बाहरी लोगों और शुरुआती दिमागों के पास अच्छी तरह से प्रचलित विषयों पर शक्तिशाली अंतर्दृष्टि होती है क्योंकि उनके पास पहले से मौजूद सामान और लंबे समय के शिष्यों की धारणाएँ नहीं होती हैं। मौसम विज्ञानी अल्फ्रेड वेगेनर ने प्लेट टेक्टोनिक्स के भूवैज्ञानिक सिद्धांत की शुरुआत की। जेफ बेजोस फाइनेंस की दुनिया के ज़रिए रिटेल में आए। एलोन मस्क एक बाहरी व्यक्ति के रूप में अंतरिक्ष रॉकेट की दुनिया में आए। एल्बर्ट आइंस्टीन एक पेटेंट क्लर्क थे। जब उन्होंने विशेष सापेक्षता पर अपना मौलिक पेपर प्रकाशित किया, एक पेपर जिसमें लगभग पूरी तरह से पूर्व कार्यों के उद्धरण नहीं थे। शोशिन शुरुआती दिमाग का जैन बौद्ध है। शुनरू सुजुकी, जैन शिक्षक। शुरुआती के दिमाग में कई संभावनाएँ हैं, विशेषज्ञ के दिमाग में कुछ ही हैं। अध्याय फोर, चांदनी सोच मूनशॉट, एक सफल तकनीक जो एक बड़ी समस्या के लिए एक क्रांतिकारी समाधान लाती है। उदाहरण, गूगल एक्स का प्रोजेक्ट लून, जो गुब्बारों के माध्यम से इंटरनेट एक्सेस प्रदान करता है। इंटरनेट सर्वरों की सरणियों को ले जाता है। सौर ऊर्जा द्वारा संचालित होता है और इंटरनेट सिग्नल को नीचे की ओर बीम करता है। 1960 के दशक में मानवता का पहला वास्तविक चंद्रमा अपोलो अंतरिक्ष कार्यक्रम था।
वृद्धिशील 1% सुधार यथास्थिति के दायरे में काम करते हैं। मौलिक परिवर्तन और 10 गुना या 100 गुना वृद्धि की घटनाएँ चंद्रमाओं के माध्यम से होती हैं। एक चांदनी का पीछा करना आपको एक अलग लीग में डालता है और अक्सर एक पूरी तरह से अलग खेल अपने प्रतिद्वंद्वियों से स्थापित नाटकों और दिनचर्या को काफ़ी हद तक अप्रासंगिक बना देता है। यदि आपका लक्ष्य कार सुरक्षा में सुधार करना है तो आप कार के डिज़ाइन में क्रमिक सुधार कर सकते हैं। लेकिन यदि आपका लक्ष्य सभी दुर्घटनाओं को समाप्त करने का एक चांदनी है तो आपको एक खाली स्लेट से शुरू करना चाहिए और सभी मान्यताओं पर सवाल उठाना चाहिए जिसमें मानव ऑपरेटर भी शामिल है। पहिए के पीछे, यह पहला सिद्धांत दृष्टिकोण स्वायत्त वाहनों की संभावना का मार्ग प्रशस्त करता है। स्पेसएक्स न केवल उपग्रहों को पृथ्वी की कक्षा में लॉन्च करने के लिए मंगल पर एक मिशन के उच्च लक्ष्य के लिए लक्ष्य बना रहा है। यह उद्देश्य इसे अंतरिक्ष उड़ान और अंतरिक्ष नवाचार और यथास्थिति से विराम के अपने दृष्टिकोण के बारे में अलग तरह से सोचने के लिए मजबूर करता है। माउस बनाम मृग की कहानी। एक शेर को एक चूहे को पकड़ने के लिए ज़बरदस्त ऊर्जा खर्च करनी चाहिए जो बदले में बहुत कम देता है। एक शेर को मृग को नीचे उतारने के लिए अधिक ऊर्जा खर्च करनी चाहिए, लेकिन मृग अधिक पुरस्कार देता है। सादृश्य। लोग चूहों का शिकार करते हैं जब उन्हें मृग का शिकार करना चाहिए। अतिरिक्त लाभ, मृगों के लिए बहुत कम प्रतिस्पर्धा है। अब्राहम मास्लो, मनोवैज्ञानिक। मानव जाति की कहानी पुरुषों और महिलाओं की खुद को कम बेचने की कहानी है। एस्ट्रो टेलर, व्यवसायी, किसी तरह समाज ने यह धारणा विकसित की है कि आपके पास बहुत बड़ी राशि दुस्साहसी होनी चाहिए। अच्छा स्मार्ट जोखिम लेना कुछ ऐसा है जो कोई भी कर सकता है। चंद्रमा लेने में बाधा वित्तीय या व्यवहारिक नहीं है। यह एक मानसिक है। हमें यह विश्वास करने के लिए बहकाया गया है कि ऊँची उड़ान की तुलना में कम उड़ान भरना सुरक्षित है, कि समुद्र तट उड़ने से बेहतर है, और यह कि छोटे सपने चंद्रमाओं की तुलना में समझदार हैं। हमारी अपेक्षाएँ स्वतः पूर्ण भविष्यवाणियाँ बन जाती हैं। सबसे अच्छा औसत दर्जे का लक्ष्य औसत दर्जे का होगा। डाइवर्जेंट थिंकिंग, विभिन्न विचारों को उत्पन्न करने का एक तरीका, बाधाओं, व्यवहार्यता और वित्तीय सीमाओं की उपेक्षा करता है। प्रयोगात्मक विचारों के लिए खुला और अत्यधिक आशावादी लक्ष्य विकल्पों की झड़ी लगाना है। समय से पहले उन्हें आंकना नहीं। बेतुके की जाँच करें। क्या बनाम चाहिए? स्वयं के रूप में मैं क्या कर सकता था?
इसके बजाय, मुझे क्या करना चाहिए? सोच विचार अधिक विस्तृत है और सभी विकल्पों पर विचार करता है। चाहिए सोच अक्सर स्पष्ट या पारंपरिक समाधानों पर शून्य हो जाती है। हमें उनका मूल्यांकन और उन्मूलन शुरू करने से पहले विचारों को पहले उत्पन्न करना होगा। ऐसे लोगों और वाक्यांशों से सावधान रहें जो बुद्धिशीलता को बाधित करते हैं। हमने पहले भी कोशिश की है। हमारे पास बजट नहीं है। प्रबंधन कभी स्वीकृति नहीं देगा। यह नहीं किया जा सकता। विचार निर्माण और विचार मूल्यांकन के बीच अंतर के कारण कई लेखक प्रारूपण के कार्य को संपादन के कार्य से अलग करते हैं। मसौदा अलग सोच के लिए है। संपादन अभिसारी सोच के लिए है। भिन्न सोच का उदाहरण मंगल पर उतरने के तीन तरीके पैदा करता है। 2003 मार्स एक्सप्लोरेशन रोवर्स को एयरबैग में रखा गया था। 2008 फीनिक्स मिशन ने एक लैट लैंडर का इस्तेमाल किया। 2011 क्यूरियोसिटी रोवर ने एट इंजन जेटपैक का इस्तेमाल किया। सुरक्षित उत्तर और समाधान दुनिया को नहीं बदलते। अनियमित उत्तेजना के तहत दिमाग का व्यायाम और बेहतर तरीके से धक्का दिया जाता है। अपने स्वयं के उपकरण के लिए छोड़ दिया। आपका दिमाग कम से कम प्रतिरोध के मार्ग के लिए प्रयास करता है। आराम, व्यवस्था और पूर्वानुमेयता रचनात्मकता को प्रभावित कर सकती है। आपके न्यूरॉन्स, आपकी मांसपेशियों की तरह, असुविधा के माध्यम से फिर से जुड़ सकते हैं और बढ़ सकते हैं। असंभव के रूप में चिन्हित चीज़ों को सीखने और समझने के लिए विशाल, रोमांचक अवसरों के रूप में देखना सीखें। विज्ञान कथा समाधान रचनात्मक और ऑफ़ द वॉल विचार उत्पन्न करने का एक तरीका है। गौर कीजिए, यह एक काल्पनिक भविष्य में कैसे काम कर सकता है? चंद्रमा सोच के माध्यम से मस्तिष्क को चौंकाने का मतलब यह नहीं है कि हम व्यवहारिकताओं पर विचार करना बंद कर दें। एक बार जब हमारे पास हमारे निराला विचार होते हैं तो हम उन्हें अलग अलग से अभिसरण सोच आदर्शवाद से व्यवहारिकता में बदलकर वास्तविकता से टकरा सकते हैं। बुरा विचार मंथन, अच्छे विचारों को खोजने के मार्ग के रूप में भयानक विचारों की पहचान करने का कार्य। एक भयानक विचार अक्सर एक अच्छे विचार का चचेरा भाई होता है। बैककास्टिंग बनाम पूर्वानुमान। भविष्य में देखने के लिए पूर्वानुमान वर्तमान, यानी यथास्थिति, से काम करता है। नकारात्मक पक्ष यह है कि यह आज की कई मौजूदा धारणाओं, पूर्वाग्रहों और स्थितियों को ग्रहण करता है और उन्हें फीचर में ले जाता है। बैककास्टिंग भविष्य से काम करता है और यह निर्धारित करने का प्रयास करता है कि वहाँ कौन पहुंचेगा।
बैककास्टिंग भविष्य की दृष्टि को निर्णय लेने और समाधान चलाने की अनुमति देता है। अमेज़न बैककास्टिंग के समान दृष्टिकोण का उपयोग करता है, जो उत्पाद टीमों को उन उत्पादों के लिए आंतरिक प्रेस विज्ञप्ति विकसित करता है जो मौजूद नहीं हैं। जेफ बेजोस हम केवल उन चीज़ों को निधि देते हैं जिन्हें हम स्पष्ट रूप से स्पष्ट कर सकते हैं। एक प्रेस विज्ञप्ति पर पुनरावृत्ति वास्तविक उत्पाद पर पुनरावृत्ति की तुलना में कम खर्चीला है। अभ्यास के हिस्से में यह निर्धारित करना शामिल है कि पेशकश के कौन से पहलू ग्राहकों के लिए सबसे अधिक निराशाजनक होंगे और अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न क्या होंगे। बैककास्टिंग एक गंभीर वास्तविकता की जाँच भी प्रदान कर सकता है। हमें अक्सर मंजिल से प्यार हो जाता है, लेकिन रास्ते से नहीं। मायावी परिणामों का पीछा करने के बजाय प्रक्रिया के रूप में आंतरिक मूल्य प्राप्त करने के लिए खुद को स्थिति दें। मंकी फ़र्स्ट रणनीति, परिदृश्य। बॉस चाहता है कि आप एक बंदर को एक आसन पर खड़ा करें और उसे शेक्सपियर के अंशों को सुनाने के लिए प्रशिक्षित करें। अधिकांश लोग प्रगति दिखाने के लिए पहले कुर्सी का निर्माण शुरू करते हैं। कुर्सी परियोजना का सबसे आसान हिस्सा है। पहले बंदर को प्रशिक्षित करें। यदि आप बंदर को प्रशिक्षित नहीं कर सकते तो कोई परियोजना नहीं है। मंकी फ़र्स्ट सनक कॉस्ट फॉल्सी से बचने में मदद करता है। आपको पहले पता चल जाएगा कि प्रोजेक्ट व्यवहार्य है या नहीं। पहले प्रोजेक्ट की एचलीस हील से निपटें। कब जारी रखना है या कब छोड़ना है, यह निर्धारित करने के लिए किल मैट्रिक्स गो, नो गो मानदंड का एक सेट है। परियोजना की शुरुआत में इन मानदंडों को विकसित करें। केस स्टडी गूगल एक्स का फॉगहॉर्न प्रोजेक्ट। फॉगहॉर्न ने गैसोलीन के संभावित प्रतिस्थापन के रूप में समुद्री जल से CO2 को तरल ईंधन में बदलने पर ध्यान दिया। टीम का लक्ष्य फाइव डॉलर में एक गैलन ईंधन के बराबर उत्पादन लागत प्राप्त करना था। तकनीक कुर्सी बन गई। समुद्री जल को ईंधन में बदलना आसान था। बंदर की कीमत थी। समग्र प्रक्रिया बहुत महँगी थी, खासकर जब पेट्रोल की कीमतों में गिरावट आ रही थी। हम नहीं जानते कि बंदर को कैसे प्रशिक्षित किया जाए, लेकिन हम पेडेस्टल बनाना जानते हैं, इसलिए हम उनका निर्माण करते हैं। ईमेल लिखना, अंतहीन बैठकों में भाग लेना, एक परियोजना के सबसे कठिन हिस्से से निपटने के बजाय, जो अक्सर आसान होता है वह महत्वपूर्ण नहीं होता, और जो अक्सर महत्वपूर्ण होता है वो आसान नहीं होता।
बर्नार्ड शॉ, उचित व्यक्ति खुद को दुनिया के अनुकूल बना लेता है, लेकिन अनुचित व्यक्ति दुनिया को खुद के अनुकूल बनाने की कोशिश में लगा रहता है। इसलिए सारी प्रगति उस अनुचित आदमी पर निर्भर करती है। पाँच चरण दो, तेज करें। अध्याय पाँच, क्या होगा अगर हम एक के बजाय दो रोवर्स भेज दें? बेहतर उत्तर पाने के लिए बेहतर प्रश्न खोजें। समस्याओं को हल करने में हम सहज रूप से उत्तरों की पहचान करना चाहते हैं। जब हम तुरंत उत्तर मोड में लॉन्च करते हैं तो हम गलत समस्या का पीछा करते हैं। जब हमारे पास सुरंग दृष्टि होती है या हमारे उत्तरों से बहुत जल्द प्यार हो जाता है तो यह बेहतर विकल्प देखने पर हमारे दिमाग और रचनात्मकता को बंद कर देता है। आइंस्टीन प्रभाव, एक निश्चित मानसिक स्थिति या दृष्टिकोण होना। पारंपरिक शिक्षा छात्रों को प्रश्न को फिर से तैयार करने के बजाय निश्चित, सही उत्तरों के साथ समस्याओं का उत्तर देना सिखाती है। जब आप एक अच्छी चाल देखते हैं तो इसे तुरंत न करें, एक बेहतर की तलाश करें। प्रश्न के भीतर उत्तर निहित हैं। प्रश्न का निर्धारण समाधान का एक महत्वपूर्ण लेकिन अक्सर अनदेखा किया जाने वाला टुकड़ा है। जब हम किसी प्रश्न को फिर से बनाते हैं, जब हम अपने प्रश्न करने के तरीके को बदलते हैं, तो हमारे पास उत्तर बदलने की शक्ति होती है। सबसे रचनात्मक कला छात्र अपने कम रचनात्मक समकक्षों की तुलना में तैयारी और खोज चरण में अधिक समय व्यतीत करते हैं। रणनीति के लिए गलत रणनीति से बचें। रणनीतियाँ एक उद्देश्य को प्राप्त करने की योजनाएँ हैं। रणनीति वे कार्य हैं जो आप एक रणनीति को लागू करने के लिए करते हैं। बहुत बार लोग रणनीति या सच्चे उद्देश्य को ठीक से समझे बिना रणनीति कार्यों के एक सेट का अनुसरण करते हैं। मार्स रोवर लैंडर समस्या। टीम को यह तय किया गया था कि तीन पैर वाले लैंडिंग उपकरण को कैसे बेहतर बनाया जाए, जब सच्ची समस्या, रणनीति, मंगल पर रोवर को सुरक्षित रूप से कैसे उतारा जाए। The embrace infant warmer. छात्रों की टीम एक बेहतर इंक्यूबेटर बनाने के लिए निकली। उन्होंने पाया कि सच्ची रणनीति एक बेहतर इंक्यूबेटर नहीं बल्कि एक बच्चे को गर्म रखने का तरीका था। स्टैनफोर्ड टेक्नोलॉजी वेंचर्स प्रोग्राम पाँच डॉलर। चुनौती। छात्रों को पाँच डॉलर दिए गए और दो घंटे के भीतर जितना संभव हो उतना पैसा बनाने और फिर तीन मिनट की प्रस्तुति देने का निर्देश दिया गया।
सफल टीमें पाँच डॉलर पर बिल्कुल भी मुकदमा नहीं करती हैं और यह पता लगाने के लिए समस्या को फिर से परिभाषित करती हैं कि बिना कुछ लिए पैसा कैसे बनाया जाए। एक और अधिक सफल टीम ने तीन मिनट के प्रस्तुति समय को एक भर्ती करने वाली कंपनी को बेच दिया। मैं मुझे क्लेटन क्रिस्टेंसन के कार्य किए जाने वाले कार्य ढांचे की याद दिलाता है। केवल जब आप जूम आउट करते हैं और व्यापक रणनीति निर्धारित करते हैं तो आप एक त्रुटिपूर्ण रणनीति से दूर चल सकते हैं। रणनीति खोजने के लिए अपने आप से पूछें, इस रणनीति को हल करने के लिए यहाँ कौन सी समस्या है? सच्ची रणनीति की पहचान करके उन विभिन्न युक्तियों का पता लगाना आसान हो जाता है जिन पर पहले विचार नहीं किया गया था। किसी स्थिति के सभी पहलुओं को अलग अलग देखने के लिए रेफ्रेम करें। रचनात्मक समाधान के साथ आने के लिए न केवल प्रश्न बल्कि वस्तुओं, उत्पादों, कौशल और अन्य संसाधनों को भी फिर से बनाएँ। कार्यात्मक स्थिरता, एक प्रकार का मानसिक अवरोध जिसमें हम किसी वस्तु या उपकरण के लिए अधिक रचनात्मक उपयोगों को समझने में असमर्थ होते हैं। उदाहरण, वायुदाब मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। वजन के रूप में बैरोमीटर का उपयोग करने के बारे में क्या? कार्यात्मक स्थिरता उन मान्यताओं के एक सेट से उत्पन्न होती है जो हमारे पास एक बॉक्स या बैरोमीटर को क्या करना चाहिए। यदि आप नहीं जानते कि आप क्या जानते हैं, तो आप इसके साथ और क्या कर सकते हैं? कार्ल जैकोबी, गणितज्ञ, उल्टा, हमेशा उल्टा, चीजों को अलग तरह से देखने के कई अलग अलग तरीके। वस्तुओं के फंक्शन मुक्त विवरण का उपयोग करें। फंक्शन से फॉर्म में स्विच करें। इसके विपरीत करें। यदि लोग समानता की तलाश में हैं, तो अंतर देखें और इसके विपरीत। गौर कीजिए, एक प्रतियोगी हमसे जो करने की अपेक्षा करता है, उसके ठीक विपरीत क्या है? अध्याय छह, फ्लिप फ्लॉपिंग की शक्ति शर्लक होम्स। किसी के पास डेटा होने से पहले सिद्धांत बनाना एक बड़ी गलती है। बेवजह कोई तथ्यों के अनुकूल होने के लिए सिद्धांतों के बजाय तथ्यों को मोड़ना शुरू कर देता है। पुष्टिकरण पूर्वाग्रह। अधिक वजन वाले साक्ष्य जो हमारे पहले से मौजूद विश्वासों और कम वजन वाले सबूतों का समर्थन करते हैं जो उनके विपरीत हैं। अपने सिद्धांतों और विचारों की पुष्टि करना अच्छा लगता है, इसलिए हमारे पास अपने विचारों को परखने, पूछताछ करने या खारिज करने से बचने के लिए एक मजबूत प्रोत्साहन है। पुष्टिकरण पूर्वाग्रह व्यक्तिगत सुधार और सोचने के नए तरीकों को अपनाने के लिए एक महत्वपूर्ण बाधा है।
रिचर्ड फेनमैन, वैज्ञानिक। पहला सिद्धांत यह है कि आपको खुद को मूर्ख नहीं बनाना चाहिए, और आप मूर्ख बनाने वाले सबसे आसान व्यक्ति हैं। राय कई समस्याएँ पेश करती हैं। हम अक्सर उस पहले विचार से चिपके रहते हैं जो हमें अच्छा लगता है, बजाय पूरी तरह से और निष्पक्ष रूप से विकल्पों को उजागर करने के। हम तर्कहीन रूप से अपने विचारों से जुड़ जाते हैं। हम अपने विचारों को अपनी पहचान से जोड़ते हैं। जब हमारी मान्यताएँ और आपकी पहचान एक समान होती है तो अपना मन बदलने का अर्थ है अपनी पहचान बदलना। यही कारण है कि असहमति अक्सर अस्तित्वगत मौत के मैचों में बदल जाती है। कार्य परिकल्पना। एक अनंतिम स्पष्टीकरण जो आगे के शोध के लिए आधार बनाता है। वैज्ञानिक राय बनाने के बजाय कार्यशील परिकल्पनाओं का उपयोग करते हैं। कार्य परिकल्पनाओं का परीक्षण किया जाता है जबकि राय का बचाव किया जाता है। कार्य परिकल्पना निंदनीय है और अनुसंधान प्रयासों के आधार पर इसे बदला जा सकता है या एक नए के लिए प्रतिस्थापित किया जा सकता है। लेखक ने मैं बहस करता हूँ कहने के बजाय इस पेपर की परिकल्पना के साथ बातचीत शुरू करके अपने तर्क को अपने नाम से अलग करना सीखा। अपनी कार्य परिकल्पना को स्थापित करने से पहले अपनी पूर्व धारणाओं का परीक्षण करें। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप एक ही परिकल्पना के प्यार में नहीं पड़ते हैं। कई उत्पन्न करें। आदर्श रूप से, आपके द्वारा स्पिन की जाने वाली परिकल्पनाओं को एक दूसरे के साथ संघर्ष करना चाहिए। परस्पर विरोधी विचार कैसे उत्पन्न करें? विचार करें कि कौन सी जानकारी या तथ्य गायब हैं। पूछें, मैं क्या नहीं देख रहा हूँ? खुद को गलत साबित करने के लिए सक्रिय रूप से काम करें। नकारात्मक परिणाम या विफलताएँ उत्पन्न करने का प्रयास करें। उदाहरण, दो, चार, छह नंबर का खेल। दूसरों के साथ सहयोग करें। दूसरे लोग वही देखेंगे जो आप नहीं देखते हैं। अपने साथ डेविल्स एडवोकेट खेलें। स्ट्रॉ मैन तर्कों की तुलना में स्टील मैन तर्क अधिक प्रभावी होते हैं। स्टील मैनिंग में सबसे अच्छा और मजबूत विरोधी तर्क खोजना शामिल है। हमारा लक्ष्य यह होना चाहिए कि क्या सही है, सही नहीं है। अध्याय सात। परीक्षण के रूप में आप उड़ते हैं उड़ते हैं जैसे आप परीक्षण करते हैं। प्रयोग और परीक्षण शक्तिशाली उपकरण हैं जिनका हम जीवन के कई पहलुओं में पर्याप्त उपयोग नहीं करते हैं।
जब हम परीक्षण करते हैं तो हमें यह सुनिश्चित करना चाहिए कि हम परिणामों को गलत तरीके से न पढ़ें और उन्हें पुष्टिकरण पूर्वाग्रह को सुदृढ़ करने की अनुमति दें। एक अच्छी तरह से डिज़ाइन किए गए परीक्षण में परिणामों को पूर्व निर्धारित नहीं किया जा सकता है। आपको असफल होने के लिए तैयार रहना चाहिए। एक उचित परीक्षण में लक्ष्य वो सब कुछ खोजना नहीं है जो सही हो सकता है। इसके बजाय, लक्ष्य हर चीज़ की खोज करना है जो गलत हो सकती है और ब्रेकिंग पॉइंट ढूंढ सकती है। किसी वस्तु के टूटने के बिंदु को निर्धारित करने का सबसे अच्छा तरीका उसे तोड़ना है। ऑपरेशन के दौरान की तुलना में पहले से खामियों का पता लगाना बेहतर होता है, अर्थात अंतरिक्ष में उड़ान भरने से पहले अंतरिक्ष यान के साथ समस्याओं को उजागर करना। कम संभावना वाले परिदृश्यों के रूप में किनारे के मामलों या बाहरी लोगों को खारिज करने के लिए इतनी जल्दी मत करो। उदाहरण, मार्स रोवर लैंडिंग परीक्षण जिसमें विभिन्न प्रकार की चट्टानें परीक्षण सतह पर स्थित थीं। ब्लैक रॉक नामक एक असामान्य चट्टान के कारण सिंगल ब्लैडर लैंडिंग कुशन फट गया। इस चट्टान को असंभाव्य के रूप में खारिज करने के बजाय मंगल टीम ने सबसे खराब स्थिति की योजना बनाई और इस चट्टान को संबोधित करने के लिए एक डबल ब्लैडर कुशन बनाया। घटक परीक्षण और सिस्टम परीक्षण। अलग अलग घटकों को अलगाव में और उन प्रणालियों और उप प्रणालियों के साथ परीक्षण किया जाना चाहिए जिनके साथ वे बातचीत करते हैं। जटिल प्रणालियों और घटकों के बीच परस्पर क्रिया अक्सर अप्रत्याशित या हानिकारक परिणाम देती है। वे अंतरिक्ष यात्री रहने के लिए अंतरिक्ष में नहीं उड़ते हैं। वे जीवित रहने के लिए अंतरिक्ष उड़ान के लिए प्रशिक्षण और तैयारी करते हैं। मैं छह साल के लिए एक अंतरिक्ष यात्री रहा हूँ, क्रिस हेडफील्ड ने समझाया। मैं आठ दिनों से अंतरिक्ष में हूँ। अंतरिक्ष यात्री को मारने के अभ्यास का लक्ष्य है। अंतरिक्ष यात्रियों को सिम्युलेटर में गलत कदम उठाने के लिए प्रेरित करना ताकि वे अंतरिक्ष में सही बनाना सीख सकें। समस्याओं का बार बार संपर्क अंतरिक्ष यात्रियों को टीका लगाता है और किसी भी मुद्दे को हल करने की उनकी क्षमता में उनके आत्मविश्वास को बढ़ाता है। उसी माहौल में ट्रेन करें जो आप रेस के दिन अनुभव करेंगे, जबकि आपकी प्रतियोगिता जिम के आराम से ट्रेन करती है, क्योंकि ऐसा होता है कि बाहर बारिश हो रही है। अधिकांश लोग ऐसी परिस्थितियों में तैयारी नहीं करते हैं जो वास्तविकता की नकल करती हैं। एक जूता कंपनी का उदाहरण जो एक सीमित रन प्रोटोटाइप बनाम एक सर्वेक्षण चलाकर उत्पाद का परीक्षण कर रहा है।
वास्तविक जीवन में ग्राहक व्यवहार का अवलोकन करना आदर्श है, लेकिन पर्यवेक्षक प्रभाव याद रखें। लोगों को देखने का कार्य उनके व्यवहार को प्रभावित कर सकता है। मामला, पुस्तक प्रकाशन के लिए टिम फेरिस का दृष्टिकोण। फेरिस ने विभिन्न पुस्तक शीर्षकों के आकर्षण का परीक्षण करने के लिए गूगल एडवर्ड्स अभियान चलाए। फेरिस ने दुकानों में वैकल्पिक बुक कवर रखे और गुप्त रूप से देखा कि कौन से संस्करण ब्राउज करने वाले ग्राहकों के लिए सबसे अधिक मोहक थे। सटीकता और त्रुटि मुक्त परिणाम सुनिश्चित करने के लिए परीक्षण तंत्र, प्रक्रिया और उपकरण का पुनरीक्षण और परीक्षण किया जाना चाहिए। अपने परीक्षण उपकरणों को अपने निवेश की तरह मानें और उन्हें विविधता दें। चरण तीन, उपलब्धि अध्याय आठ, असफलता के समान कुछ भी सफल नहीं होता। विफलता के डर से लोगों को तार तार कर दिया जाता है। अभूतपूर्व या नई चीजें करने के लिए जोखिम की आवश्यकता होती है। एलोन मस्क, यदि चीजें विफल नहीं हो रही हैं, तो आप पर्याप्त नवाचार नहीं कर रहे हैं। जेफ बेजोस, कुछ बड़ी सफलताएँ उन दर्जनों और दर्जनों चीजों की भरपाई करती हैं जो काम नहीं करती थीं। एडम ग्रांट, मनोवैज्ञानिक। जब विचार निर्माण की बात आती है, तो मात्रा गुणवत्ता का सबसे अनुमानित मार्ग है। जब हम असफल होते हैं, तो हम अक्सर इसे छुपाते हैं, विकृत करते हैं या इसे अस्वीकार करते हैं। हम तथ्यों को फिट करने के लिए सिद्धांत को समायोजित करने के बजाय तथ्यों को अपने स्वयं के सिद्धांत के अनुकूल बनाते हैं। विफलताओं के लिए दोष सौंपना। व्यक्तिगत विफलताओं के लिए हम बाहरी कारकों, पर्यावरण, प्रणाली, अन्य लोगों आदि को दोष देते हैं। अन्य लोगों की विफलताओं के लिए हम व्यक्ति को दोष देते हैं, उन्होंने बुरे निर्णय लिए, उनमें इच्छाशक्ति की कमी थी आदि। लक्ष्य तेजी से विफल नहीं होना है, यह तेजी से सीखना है। हमें असफलता से मिले सबक का जश्न मनाना चाहिए, असफलता ही नहीं। अपने व्यवसाय मॉडल और विचार निर्माण प्रक्रिया में विफलता को शामिल करें। आपके द्वारा साकार करने में सक्षम से अधिक विचार हैं, समय और संसाधनों के कारण। केवल सबसे मजबूत और सबसे व्यवहार्य विचार ही जीवित रहेंगे। लेकिन किसी विचार के विफल होने से पहले पुनरीक्षण प्रक्रिया में अक्सर परीक्षण और प्रारंभिक प्रोटोटाइप शामिल होता है। एक विश्वसनीय स्रोत से नकारात्मक प्रतिक्रिया के लिए दो प्रतिक्रियाएँ हैं। इसे अस्वीकार करें या इसे स्वीकार करें। विफलता मूल्यवान डेटा, अंतर्दृष्टि और सबक प्रदान करती है। शेन पैरिश, लेखक, जीवन में ज्यादातर चीजें पहले क्रम में सकारात्मक होती हैं।
दूसरे क्रम में नकारात्मक, क्षण में अच्छा और दीर्घकाल में बुरा। एनी ड्यूक्स निर्णय लेने की प्रक्रिया में एक इनपुट की गुणवत्ता आउटपुट की गुणवत्ता परिणाम के समान नहीं होती है। इनपुट पर ध्यान दें, जिसे आप नियंत्रित कर सकते हैं, और परिणामों को एक संभावित दुष्प्रभाव के रूप में देखें जो हमेशा आपके नियंत्रण में नहीं होता है। आपको अच्छी गुणवत्ता वाले निर्णयों को बनाए रखना चाहिए, भले ही उन्होंने विफलता उत्पन्न की हो। जब हम एक इनपुट केंद्रित मानसिकता पर स्विच करते हैं तो हम गतिविधि से आंतरिक मूल्य प्राप्त करने के लिए खुद को शर्त लगाते हैं। ती, वो इनपुट अपना खुद का इनाम बन जाता है। The art of possibility, Xander से। हर बार जब आप किसी चीज़ में असफल होते हैं तो कितना आकर्षक कहकर जिज्ञासा के साथ परिणाम का विश्लेषण करें। जब हम सफलता को पुरस्कृत करते हैं और विफलता को दंडित करते हैं तो कर्मचारी विफलताओं को कम करके आंकेंगे, सफलताओं की अधिक रिपोर्ट करेंगे और सर्वोत्तम संभव प्रकाश में बीच में आने वाली किसी भी चीज़ को फिर से परिभाषित करेंगे। नासा का उड़ान नियम दस्तावेज़ विफलताओं का एक संस्थागत रिकॉर्ड है जो नासा के वैज्ञानिकों और इंजीनियरों की भावी पीढ़ियों को अंतर्दृष्टि और सीख प्रदान करता है। काउंट इंट्यूटिव रिसर्च फाइंडिंग अस्पताल की टीमों पर एक पेपर में पाया गया कि सबसे अच्छी टीमों में सबसे ज़्यादा गलतियाँ थीं। जाँच करने पर शोधकर्ताओं ने पाया कि सर्वश्रेष्ठ टीमें अपनी गलतियों की रिपोर्ट करने में बेहतर थीं। सबसे खराब टीमें अपनी गलतियों को छुपा रही थीं। अध्याय नौ। सफलता की तरह असफल कुछ भी नहीं चैलेंजर आपदा और ओ-रिंग विफलता संस्थागत सुरंग दृष्टि कैसे बनती है, इसकी एक सतर्क कहानी के रूप में। समय के साथ ओ-रिंग गिरावट को एक स्वीकार्य जोखिम के रूप में देखा जाने लगा जिसे पिछले सफल अंतरिक्ष शटल मिशनों द्वारा प्रबलित किया गया था। प्रत्येक सफलता ने यथास्थिति में विश्वास को मज़बूत किया। अन्यथा जोखिम के अस्वीकार्य स्तरों को क्या माना जाएगा? नए मानदंड को दोष दें। जब हम सफल होते हैं तो हम परिचय समस्याओं या गलतियों पर विचार नहीं करते हैं। हमें विश्वास है कि सब कुछ योजना के अनुसार हुआ। हमें कुछ भी बदलने की संभावना नहीं है और हमारा आत्मविश्वास बड़ा है। बिल गेट्स। सफलता एक घटिया शिक्षक है क्योंकि यह स्मार्ट लोगों को यह सोचने के लिए प्रेरित करती है कि वे हार नहीं सकते। इसका उपाय यह है कि हमारी शब्दावली से दिनचर्या शब्द को हटा दिया जाए और हमारी सभी परियोजनाओं, विशेष रूप से सफल लोगों को स्थायी कार्य प्रगति पर माना जाए। कोलंबिया और चैलेंजर दुर्घटनाओं के लिए अग्रणी।
एक भी गलत निर्णय, एक बड़ा गलत अनुमान या कर्तव्य का एक गंभीर उल्लंघन नहीं था। इसके बजाय, प्रतीत होता है कि हानि रहित निर्णयों की एक श्रृंखला बनाई गई जिसने अंतरिक्ष एजेंसी को तेज़ी से आगे बढ़ाया, तबाही की ओर। नियर मिस डेटा का एक समृद्ध स्रोत है। वे दुर्घटनाओं की तुलना में अधिक बार होते हैं। प्रीमोर्टम एक परिणाम ज्ञात होने से पहले विफलता और गलतियों की खोज करने की एक तकनीक है। आप मानते हैं कि परियोजना विफल हो गई है और एक विचार प्रयोग में संलग्न है जिसमें आप संभावित समस्याओं की पहचान करते हैं और वर्तमान में उन्हें हल करने का प्रयास करते हैं। चालन नेमेथ, मनोवैज्ञानिक, अल्पसंख्यक दृष्टिकोण महत्वपूर्ण नहीं है क्योंकि वे प्रबल होते हैं, बल्कि इसलिए कि वे अलग अलग ध्यान और विचारों को उत्तेजित करते हैं। वे उपन्यास समाधानों और निर्णयों का पता लगाने में योगदान करते हैं। आमतौर पर जटिल प्रणालियों में विफलता के कई कारण होते हैं, तकनीकी, मानवीय और पर्यावरणीय जो विफलता उत्पन्न करने के लिए गठबंधन करते हैं। नासा के चैलेंजर और कोलंबिया दुर्घटनाओं में विभिन्न तकनीकी खामियाँ लेकिन सामान्य सांस्कृतिक खामियाँ दिखाई दी। तीसरे ओर रिंग पर थप्पड़ मारना आसान है। से एक विशाल नौकरशाही में प्रचलित गहरी सांस्कृतिक विकृति का इलाज करने के लिए, जब हम यह दिखावा करते हैं कि पहले क्रम के कारण का इलाज करने से दूसरे और तीसरे क्रम के कारण भी समाप्त हो जाएँगे तो हम अंत में उनका मुखौटा लगा लेते हैं और खुद को भविष्य की तबाही के लिए उजागर कर देते हैं। हम एक लक्षण को एक कारण के साथ भ्रमित करते हैं और गहरे कारणों को बरकरार रखते हैं। जोखिम मुआवजा, लेखक इसे जोखिम होमियोस्टेसिस के रूप में संदर्भित करता है, लेकिन वो वास्तव में जोखिम मुआवजे के बारे में बात कर रहा है। घटना जिससे लोग जोखिम धारणा के आधार पर व्यवहार को समायोजित करते हैं। लोग कथित जोखिम वाली स्थितियों में अधिक सावधान रहते हैं और जब वे अधिक सुरक्षा सुरक्षा महसूस करते हैं तो वे अधिक लापरवाह होते हैं। उदाहरण, अमेरिकी फुटबॉल खिलाड़ी खुद को बचाने के लिए हेलमेट पहनते हैं लेकिन सिर, गर्दन में अधिक चोट लगती है। उदाहरण, एंटीलॉक ब्रेकिंग सिस्टम ने दुर्घटनाओं की संख्या में कमी नहीं की। उपसंहार, नई दुनिया जब सफलता शालीनता लाती है, जब हम खुद से कहते हैं कि अब हमने नई दुनिया की खोज कर ली है, तो लौटने का कोई कारण नहीं है, हम अपने रूप की छाया बन जाते हैं। Jeff Bezos.
यह पहले दिन बना हुआ है। दिन दो ठहराव है। अप्रासंगिकता के बाद, इसके बाद कष्टदायी, दर्दनाक गिरावट आती है। इसलिए यह हमेशा पहला दिन होता है। हमें विचार प्रयोगों को तैयार करना चाहिए, चंद्रमा लेना, खुद को गलत साबित करना, अनिश्चितता के साथ नृत्य करना, समस्याओं को फिर से तैयार करना, परीक्षण करते समय परीक्षण करना और पहले सिद्धांतों पर लौटना चाहिए। वॉल्ट विटमैन। हालाँकि इस बंदरगाह को आश्रय दिया और इन पानी को शांत कर दिया, हमें यहाँ लंगर नहीं डालना चाहिए।